हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस की फास्ट एक स्मार्ट वाच को आप लोग चार्जिंग कैसे कर सकते हो अगर आपके पास एक फास्ट एक स्मार्ट वाच है और इस वाच को जो आपको चार्ज में लगाना है अगर आपको जो चार्ज में लगाना नहीं आता है या आपको जो यह स्मार्ट वाच है का चार्ज नहीं हो रहे चार्ज में आप लोग लगा रहे हो फिर भी चार्ज नहीं हो रहे हैं तो केसे आप लोग अपने इस smart watch को जो आप लोग charging कर सकते हो गाइस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देहिए और अगर वीडियो पसानाए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस स्मार्ट वाच को डंड़ाने के लिए आपको सबसे पाइले केबल चाहिए होगा जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है तो कभी कभी किया हdimotordon अगर आपका चारिजिंग का चीपक जाएगा लेकिन कभी कभी कहते हैं कि दूसरा केबल के साथ जो एक ठीक से चिपक नहीं पाता है तो चार्ज नहीं होता है तो आपको जो है ओरिजिनल केबल यूस करना है फास्ट चेक का उसके बाद आपको सिंप्ली किया करना है जाएं आप जो ये magnet है अगर आप लोग इसे उल्टा करके लगाओगे तो देख सकती है जो connect नहीं होगा ठीक से देख सकते आपर connect नहीं हो रहे है तो आप लोग इस तरीके से एक बादर ट्राइ करेंगे उल्टा साइट से मतलब इधर से नहीं हो रहे है तो इधर से आपको try करना है तो जो ये wire हैगा इस वो आपके smart watch के साथ connect हो जाएगा और आपका जो ये watch हैगा इस watch charging होने लग जाएगा और जो भी आप लोग adapter यूज करते हो इतना heavy adapter यूज मत कीजिएगा क्योंकि heavy adapter से जो है आपका जो है ये charging जो है खराब भी हो सकता है आप लोग थोरा सा जो है कम heavy मतलब थोरा सा कम power का adapter यूज कीजिए इस watch को charge में लगाने के लिए तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने fast tech smart watch को आप लोग charging कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगो कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बबाई